आकाश्य दिस साइड स्वागत आपका मेर यूटूब चैनल में स्काई डायरी स्पीक्स में और आज का ये जो दो कोशन पेपर्स मैं आपके सामने रख रहा हूँ वो कोशन पेपर है ओसी अम के इसमें मैं आपको बताऊँगा कि आपको end moment में क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है किसको ज्यादा importance देना है वो मैं आपको बताने माला हूँ तो अच्छे से बात्चित करेंगे आपको ये जो भी मैं यहाँ पे बोल रहा हूं अच्छे से follow करना है मैं यहाँ पे दो बच्चों के लिए बात करूँगा पहले है जो पास होने के लिए आ रहे हैं दूसरे बच्चे है जो कि सरक्वर तो मैं को पूरा करना है बट हाँ लिमिटर पड़ने के लिए ये पोलना मैं को तो मैंने ये पास्ट के तीन चार पेपर्स का अनालिस करके यह मैं आपके सामने रख रहा हूँ तो चलो हम चालू करते हैं सबसे पहले डिस्टिनिश में हरे बच्चा ओब्यूसली मैंने तो वीडियो भी अप्लोड किया है चापन नमबर वन का पूरा डिस्टिनिश एक ही डिस्टिनिश पड़ेग और हाँ मैं अल्रेडी डिस्टिनिश में लिंक दे रहा हूँ वो वीडियो आप जाके देखना मेरे लिए जितना पॉसिबल है मैं आपके लिए वीडियो मनाता हूँ कुछ बच्चे कमेंट सेक्शन में मैं उको बताते हैं कि सर आप बोर्ड पे वाइड बोर्ड पे सकता हूँ आप तक पोच सकता हूँ उतना में ट्राय करता हूँ और मेरे मेरे पास जो भी नॉलेज है वो मैं आप तक पोचाने का प्रयास करता हूँ और अगर आपको ये भी अच्छा नहीं लग रहा है तो आप वीडियो देखना छोड़ दो इससे आगे मैं और मैं कमिशन और नैशनल कमिशन हर एक एक एकजा में जो भी बच्चे एन एन में पढ़ने आप ये दो पढ़ो देखो मैं कंफर्म नहीं बोल रहा हूँ या तो पूरा हंडर परसंट नहीं बोल रहा हूँ पास्ट येर का पूरा एनालिस है कि हाँ उन्होंने ये इदर का चाप सेख साईड के लिए आप ये करके चाहो सेविं terre價 सब्कार सिक्ष जीपोजिट अशेट अकांट देन करचंट ऐनरिक inac इसका बुक में आप एक ही पॉइंट ओफ डिस्टिनिस दिया है तो आप ये भी कर सकते हो एक सेफ साइड के लिए इसका बुक में आपको कुछ शॉट्टिनिस देखे रहे है या तो कोई में कोफ ये नहीं करना है ज्यादा डिसकर्शन नहीं करना है बट एक बात आपको सिक्स में बोल सकता हूँ वो ये है कि इसमें चाप्टर नंबर वन का एक शॉट्टोट आजाएगा सर अभी वो कुन सा होगा ये मैं नहीं बोलूगा वो features भी आ सकते है merits या demerits पे भी एक question हो सकता या तो merits पूछेंगे या तो demerits पूछेंगे बट हाँ analysis ये है कि past हर साल उन्होंने एक question chapter 1 का तो पूछा ही यहाँ पे सर दूसरा है चाप्टर नमबर 3 का भी यहाँ पे एक question है चाप्टर नमबर 3 में कम question से इस बार के लिए सर कुन सा outsourcing पड़ो online transaction के steps पड़ो ज्यादा important है सर बाकी के important नहीं है क्या नहीं वो मैं नहीं कहूँगा आप focus ये दो questions पे करना YouTube पे ऐसे बहुत सारे professors आएंगे कैमेरे का सामने खड़े हो के बोलेंगे ये 5 questions पढ़के जाओ ये 10 questions पढ़के जाना इसमें से ये आएगा कि वो ऐसे बहुत सारे professors मिलेंगे आपको तो बच्चे उन पे विश्वास रखके जाते एक्जाम में तो ये professors गारंटी नहीं लेने वाले आपका तो my dear friends मैं मेरा analysis आपको बता रहा हूँ और उसके इसाब से मैंने ये आपे कुछ questions भी लिखे है हाँ आप इनको preference दे सकते हो पहले ये ही questions पढ़ना ये मैं बोल सकता हूँ बच्चा मैं बोल दे सर क्या ये 100% आएंगे अरे 100% तो कोई नहीं बोलेगा आपको जिसने पेपर सेट क्या उसके अलाव कोई नहीं बोल सकता क्या 100% कोशन आएगा हम आपको बता सकते हैं chances तो then my dear friends यहाँ पे chapter number 6 का एक कोशन आता ही है जो कि हर बार आया है यह एक हो गया बागी कि यह कोशन आप पढ़ लेना आपको यह पहले preference इनको ही देना है true or false with reason हाँ यहाँ पे एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ इसका format होगर है क्या होना चीए my dear friends please video को दाके जाके देखना मैं already description में link देना हूँ सब वीडियो अच्छे से देखना सब वीडियो जो भी मैंने channel पे डाले है वो आपके लिए very helpful है मैंने consider कि बच्चों को problem कहा पे आ सकता है तो उसके इसाब से मैंने वो वीडियो बनाया है तो हर एक बच्चे ने वो वीडियो तो at least देखने ही चीए तो considering आप वो format अच्छे से देख के जाओगे true or false with reason में आपको chapter number 1 का एक statement होगा ही यहाँ पे chapter number 3 का एक statement यहाँ पे होगा then chapter number 6 का एक statement यहाँ पे होगा compulsory and इस बार chapter number 5 का एक statement यहाँ पे जरूर होगा कुछ statements लिखे हैं मैंने यहाँ देखके जा सकते हो then यहाँ पे question number 5 में यहाँ पे एक बात याद रखना my dear friends यहाँ पे chapter number 4 का एक question आता है हर बार इन्होंने 3-4 last papers में इसका एक question यहाँ पे पूचा ही तो वह एक अच्छे से करना then आपका जो chapter number 6 थे इसका एक question शाहिद यहाँ पे आने की ज्यादा chances है और आपको मैंने already इसके importance होगर एक क्या है वो पहले एक video डाल दिया है वो importance का वीडियो भी अच्छे से देखना और यह papers आपको जो भी है इसका मैं पेडिया इसका डाल दूँगा अपने टेलिग्राम चैनल पे में डाल दूँगा या तो upload कर रही दिया है मैंने तो वो जाके देख ले न देन यहाँ पे हाँ यह very important question number 6 यहाँ पे क्या आएगा chapter number 1 का question यह chapter number 2 का question या तो यहाँ पे 2 का या तो chapter number 6 का question आएगा वी इस बार के लिए joint stock company के merits टी-merits में को लग रहे हैं यह यहाँ पे मैं को तो लास्ट year ही इन्होंने soldering अंसल का पूछा था तो I don't think so कि soldering का वापस पूछेंगे तो आप उसको छोड़के बाकी के पढ़ सकते हो partnership firm के लिए जाधा importance देना then cooperative society भी पढ़ना अच्छे से मैं आपको second answer question paper दिखाता हूँ तो यह रहा वापे मैंने यह नहीं question number 2 नहीं लिखा या पे क्योंकि पहले paper में जितना लिखा था वही अप अच्छे से करके जाओगे उसमें से आपका cover हो जाएगा don't worry then यह आप देख सकते हैं short notes के लिए preparation देना discussion तो मैंने already किया है then true or false with reason में कुछ statement दे वह भी अच्छे से देखे जाना then short notes में यह बे short answers में आपको यह questions भी अच्छे से देखे जाओ then यहाँ पर question number six में यह कुछ questions से वह भी अच्छे से करके जाना finally कुछ बाकी है में कोईसा नहीं लगता है but आप points और questions के अच्छे से prepare करो अगर आपको अंदर का content और प्रॉपरली नहीं हो रहा है at least points आप हर एक question के अच्छे से याद करके जाना exam में जितना possible हो था इतना ज्यादा से ज्यादा read करना और हिदर उदर खाली दो चार पाच्छे question के लिए भटगना नहीं खाली आप जितना आपको ज्याबस जो भी importance मिला है आप जितने भी question में जितना maximum करोगे उतना अच्छा रहेगा उनके points होगर अच्छे से याद करने का try करना और हाँ एन में बोल सकता है chapter number one को आप अच्छे से करके जाओगे properly पहले dismiss पड़ोगे dismiss से जो भी points रहेंगे वो भी features में अगर आते हैं तो वही आप चिपका क्या होगे वहाँ पे then merits merits के लिए manager से बोला की बबा joint stock company का बड़ो co-op radio and partnership का उसके लिए ज्यादा importance देना then chapter number two में warehouse के उपर इस बार question आने के ज्यादा चांसे से commercial banks भी अच्छे से पड़ना और eco में भी काम आएगा वह आपको then आप chapter number three में chapter number three में आपको short note पे question आने वाला है वह एक याद रखना two or false में statement आने के चांसे से chapter number four में responsibilities of business towards owner investor society इस बार ज्यादा चांसे से then chapter number five consumer protection इस और वो nature and importance of consumer protection को अच्छे से देखो then chapter number six वहाँ पे functions of scientific management इस बार आने के चांसे से techniques of scientific management भी पड़ना then जो भी आपको nature and importance दिया है functions of management का वो भी question को अच्छे से पड़के जाआँ chapter number six में तो nature and importance सबके तो वहाँ पे भी question आने के chances है जो बच्छे ने chapter number six तक जो बच्छों ने अच्छे से किया है उन्होंने last के दो chapters वो intervenership and planning director और वो सब अगर option में भी रखते हो तो भी कोई problem नहीं है पट हाँ पहले chapters आपने properly कर दिने चाहिए तो ठीके all the best for your examination and thank you so much for watching अगर आये हो तो चैनल को subscribe करके जाना यह paper और SP OC के important जो भी questions रहेंगे और जो भी मैंने videos upload किये उसका link में description में देखे रहो वो भी अच्छे से देखके जाओ और exam में अपना best देखे आना my well wishes is always with you thank you so much